हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे और आपकी पढ़ाई बहुत अच्छी चल रही होगी। तो आज हम करेंगे अपना लेक्चर नंबर 5 क्लास 8 के चैप्टर नंबर 1 Rational Numbers का। इस लेक्चर के अंदर हम इस चैप्टर के एग्जाम्पल्स करेंगे। एग्जाम्पल नंबर 1 से लेकर एग्जाम्पल नंबर 5 तक के Questions डिस्कस करेंगे और उन्हें सीखेंगे। आई होप आपने मेरी पहले की वीडियोस देख ली होगी इस चैप्टर की। अगर नहीं देखी तो नीचे डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट का लिंक होगा, तो आप वहां से पहले की वीडियोस को देख सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। एग्जाम्पल नंबर 1 करते हैं। फाइंड थ्री अपॉन में सेवन प्लस माइनस सिक्स अपॉन में इलेवन प्लस माइनस एट अपॉन में ट्वेंटी वन प्लस फाइव अपॉन में ट्वेंटी टू। ठीक है, तो यहाँ पर हमें 4 टर्म्स दे रखी हैं, 1 2 3 4। तो हमें इन 4 टर्म्स को ऐड करना है। अब आप ऐड कैसे करोगे? अगर आप ध्यान से देखो तो इन 4 टर्म्स में जो डिनोमिनेटर है वो अलग-अलग दे रखा है, 7, 11, 21, 22, चारों में डिनोमिनेटर्स अलग-अलग हैं। अगर आप इनका एलसीएम निकालते हो तो एलसीएम बहुत ही बड़ा नंबर आएगा, और अगर एलसीएम बड़ा आएगा तो कैलकुलेशन फिर डिफ़िकल्ट हो जाएगी। तो इस वजह से हम क्या करेंगे, इन चारों टर्म्स को इकट्ठे ऐड नहीं करेंगे, क्योंकि अगर चारों टर्म्स को इकट्ठे ऐड करा तो एलसीएम बहुत बड़ा आएगा और कैलकुलेशन डिफ़िकल्ट हो जाएगी। तो मैं इसको कैसे ऐड करूँगा, यहाँ पर देखो, मैं सबसे पहले थ्री अपॉन में सेवन और माइनस एट अपॉन में ट्वेंटी वन, इन दोनों को ऐड करूँगा। ठीक है, इन दोनों को पहले ऐड क्यों करूँगा, क्योंकि आप देख सकते हो इसके डिनोमिनेटर में आ रहा है 7, इसके डिनोमिनेटर में आ रहा है 21, और 21 जो है 7 की टेबल में आता है, तो एलसीएम बहुत आसानी से निकल जाएगा और कैलकुलेशन आसान हो जाएगी। ठीक है, इसलिए इन दोनों को पहले ऐड करूँगा। फिर उसके बाद माइनस सिक्स अपॉन में इलेवन और फाइव अपॉन में ट्वेंटी टू, इन दोनों को ऐड करूँगा। आप यहाँ पर देख सकते हो इसके डिनोमिनेटर में 11 आ रहा है, इसके डिनोमिनेटर में 22 आ रहा है, 22 11 की टेबल में आता है, है ना। तो अगर आप इसका एलसीएम लोगे तो एलसीएम आसानी से आ जाएगा और कैलकुलेशन इजी हो जाएगी। ठीक है, तो हम इसको इस ऑर्डर में ऐड करेंगे। यहाँ पर मैंने क्या करा है, माइनस एट अपॉन में ट्वेंटी वन, इस टर्म को यहाँ पर शिफ्ट कर दिया है, आप देख सकते हो, और माइनस सिक्स अपॉन में इलेवन, इस टर्म को यहाँ पर शिफ्ट कर दिया है। ठीक है, तो ये मैंने एक प्रॉपर्टी की मदद से करा है। इस प्रॉपर्टी का नाम है कॉम्यूटेटिव प्रॉपर्टी।
ठीक है। अगर आपको कॉम्यूटेटिव प्रॉपर्टी के बारे में नहीं पता तो आप इंट्रोडक्शन वाली वीडियो को देख सकते हो, ठीक है। उस वीडियो में मैंने कॉम्यूटेटिव प्रॉपर्टी के बारे में अच्छे से समझाया है। अगर आपको नहीं पता तो आप इंट्रोडक्शन वाली वीडियो को देख लेना, ठीक है। अब हम इसको सॉल्व करते हैं। सबसे पहले सेवन और ट्वेंटी वन इसका एलसीएम लेंगे। सेवन और ट्वेंटी वन थ्री से डिवाइड होगा, सेवन तो ऐसे कैसे ही रहेगा, थ्री सेवन ज़ा ट्वेंटी वन होता है। अब ये सेवन से डिवाइड होगा, सेवन वन ज़ा सेवन, सेवन वन ज़ा सेवन, तो थ्री सेवन ज़ा ट्वेंटी वन होता है, ठीक है। तो एलसीएम क्या आया, ट्वेंटी वन। ओके, अब आपको पता है डिनोमिनेटर से डिवाइड करते हैं और न्यूमरेटर से मल्टीप्लाई करते हैं, ठीक है ना। तो ट्वेंटी वन को अगर मैं सेवन से डिवाइड करूंगा तो क्या आएगा, ट्वेंटी वन को सेवन से डिवाइड करने पर थ्री आएगा, ठीक है। और फिर मैं इस थ्री को इस थ्री से मल्टीप्लाई कर दूंगा, थ्री थ्री ज़ा नाइन होता है, ठीक है। उसके बाद प्लस माइनस माइनस होता है, ठीक है। अब आप ट्वेंटी वन को ट्वेंटी वन से डिवाइड करोगे तो वन आ जाएगा, वन को माइनस एट इससे मल्टीप्लाई करोगे तो माइनस एट आ जाएगा, ठीक है ना। समझ में आ गया आपको। उसके बाद अब इसको सॉल्व करते हैं, इलेवन और ट्वेंटी टू इसका हम एलसीएम लेंगे। सबसे पहले ये टू से डिवाइड होगा, इलेवन ऐसे का ऐसे ही, टू इलेवन ज़ा ट्वेंटी टू। उसके बाद इलेवन से डिवाइड होगा, इलेवन वन ज़ा इलेवन, इलेवन वन ज़ा इलेवन, ठीक है। तो एलसीएम क्या आएगा, टू इलेवन ज़ा ट्वेंटी टू, ठीक है। ट्वेंटी टू को इलेवन से डिवाइड करोगे टू आ जाएगा, ठीक है। टू को माइनस सिक्स से मल्टीप्लाई करोगे तो टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व होता है, ठीक है, तो माइनस का ट्वेल्व आ जाएगा। उसके बाद ट्वेंटी टू को ट्वेंटी टू से डिवाइड करोगे तो वन आएगा, ठीक है। वन को फाइव से मल्टीप्लाई करोगे तो फाइव आएगा, ओके। अब उसके बाद नाइन में से एट जाएगा, वन बचेगा, ठीक है, plus minus twelve plus five, minus plus क्या होता है, माइनस होता है। ट्वेल्व में से फाइव जाएगा, सेवन बचेगा, लेकिन यहाँ पे ट्वेल्व बड़ा है तो इसका साइन आएगा, ठीक है। आपको पता है कि जो नंबर बड़ा होता है उसका साइन आता है, तो यहाँ पर ट्वेल्व बड़ा है तो इसका साइन आएगा, ठीक है। डिवाइड में ट्वेंटी टू, ओके।
वन अपॉन में twenty one plus minus minus होता है सेवन अपॉन में ट्वेंटी टू। ठीक है, अब आप इसको सॉल्व कर लो, आपका आंसर आ जाएगा। सबसे पहले हम क्या करेंगे, ट्वेंटी वन और ट्वेंटी टू इन दोनों का एलसीएम लेंगे। ट्वेंटी वन और ट्वेंटी टू का एलसीएम लेंगे। सबसे पहले ये टू से डिवाइड होगा, ट्वेंटी वन तो डिवाइड होगा नहीं, टू इलेवन ज़ा ट्वेंटी टू होता है। उसके बाद ये थ्री से डिवाइड होगा, थ्री सेवन ज़ा ट्वेंटी वन होता है, इलेवन ऐसे का ऐसे ही रहेगा। ठीक है, क्योंकि इलेवन थ्री से डिवाइड होता नहीं है। अब ये सेवन से डिवाइड होगा, सेवन वन ज़ा सेवन, इलेवन ऐसे का ऐसे ही रहेगा। उसके बाद इलेवन से डिवाइड होगा, इलेवन वन ज़ा इलेवन। ठीक है, तो एलसीएम क्या आएगा, two multiply three multiply seven multiply eleven. ठीक है, टू थ्री ज़ा सिक्स, सिक्स सेवन ज़ा फोर्टी टू होता है, फोर्टी टू को इलेवन से मल्टीप्लाई करोगे तो फोर हंड्रेड सिक्सटी टू आएगा। ठीक है, फोर्टी टू को इलेवन से मल्टीप्लाई करने पर फोर हंड्रेड सिक्सटी टू आएगा। कितना आया एलसीएम, फोर हंड्रेड सिक्सटी टू। अब क्या करेंगे, फोर हंड्रेड सिक्सटी टू को ट्वेंटी वन से डिवाइड करेंगे। ठीक है, फोर हंड्रेड सिक्सटी टू को ट्वेंटी वन से डिवाइड करेंगे, ट्वेंटी वन टू ज़ा फोर्टी टू होता है। ठीक है, सिक्स में से टू जाएगा, फोर बचेगा, फोर में से फोर गया, जीरो आएगा। अब इस टू को उतारेंगे नीचे, ट्वेंटी वन टू ज़ा फोर्टी टू। ठीक है, ख़त्म हो गया ये। तो जब आप फोर हंड्रेड सिक्सटी टू को ट्वेंटी वन से डिवाइड करोगे तो ट्वेंटी टू आएगा। ठीक है, और फिर ट्वेंटी टू को मल्टीप्लाई करोगे वन से, ट्वेंटी टू वन ज़ा ट्वेंटी टू होता है। ठीक है, तो ट्वेंटी टू हम यहाँ पर लिख देंगे। अब आप क्या करोगे, फोर हंड्रेड सिक्सटी टू को ट्वेंटी टू से डिवाइड करोगे। ठीक है, ट्वेंटी टू टू ज़ा फोर्टी फोर, सिक्स में से फोर जाएगा, टू बचेगा। ठीक है, फोर में से फोर जाएगा, ज़ीरो आ जाएगा। अब इस टू को उतारो नीचे, ट्वेंटी टू वन ज़ा ट्वेंटी टू। ठीक है, ख़त्म हो गया ये। तो फोर हंड्रेड सिक्सटी टू को जब आप ट्वेंटी टू से डिवाइड करोगे तो ट्वेंटी वन आएगा। अब इस ट्वेंटी वन को मल्टीप्लाई करेंगे सेवन से। ठीक है, सेवन वन ज़ा सेवन, सेवन टू ज़ा फोर्टीन। ठीक है, वन हंड्रेड फोर्टी सेवन आएगा। तो यहाँ पर हम लिख देंगे माइनस वन हंड्रेड फोर्टी सेवन। ठीक है, अब देखो ट्वेंटी टू प्लस का है, वन हंड्रेड फोर्टी सेवन माइनस का, प्लस माइनस माइनस होता है, तो यहाँ पर आपको माइनस करना है वन हंड्रेड फोर्टी सेवन में से ट्वेंटी टू को। ठीक है, क्योंकि प्लस माइनस माइनस होता है।
सेवन में से टू जाएगा फाइव बचेगा, फोर में से टू जाएगा टू बचेगा, वन का वन ऐसे का ऐसे ही आ जाएगा। ठीक है, तो कितना आएगा 125। लेकिन आपको ध्यान रखना है कि जो बड़ा नंबर होता है उसी का साइन आता है, तो यहाँ पे बड़ा नंबर था 147, तो इसी का साइन आएगा माइनस का 125 अपॉन में 462। ठीक है, तो आपका आंसर क्या निकल के आएगा, माइनस का 125 अपॉन में 462। ठीक है, अब करते हैं अगला क्वेश्चन। एग्जाम्पल नंबर टू करते हैं। फाइंड माइनस फोर अपॉन में फाइव मल्टीप्लाई थ्री अपॉन में सेवन मल्टीप्लाई फिफ्टीन अपॉन में सिक्सटीन मल्टीप्लाई माइनस फोर्टीन अपॉन में नाइन। ठीक है, तो यहाँ पर भी हमें फोर टर्म्स दे रखी हैं, वन टू थ्री फोर, और इन फोर टर्म्स को हमें करना है मल्टीप्लाई। ठीक है, अगर मैं चारों टर्म्स को एक साथ मल्टीप्लाई करूँगा तो मेरी कैलकुलेशन थोड़ी सी डिफ़िकल्ट हो जाएगी। तो मैं क्या करूँगा, माइनस फोर अपॉन में फाइव और फिफ्टीन अपॉन में सिक्सटीन, ठीक है, इन दोनों को पहले मल्टीप्लाई करूँगा। अब इन दोनों को पहले मल्टीप्लाई क्यों करूँगा, देखो सिक्सटीन फोर से डिवाइड हो जाता है, फिफ्टीन फाइव से डिवाइड हो जाता है। ठीक है, तो ये डिवाइड होने की वजह से आपस में कट जाएंगे और कटने से कैलकुलेशन आसान हो जाएगी। ठीक है, इसलिए मैं इन दोनों को पहले मल्टीप्लाई करूंगा। फिर उसके बाद थ्री अपॉन में सेवन और माइनस फोर्टीन अपॉन में नाइन, इन दोनों को मल्टीप्लाई करूंगा। यहाँ पर देखो क्या होगा, नाइन थ्री से डिवाइड हो जाएगा, फोर्टीन सेवन से डिवाइड हो जाएगा। तो डिवाइड होने की वजह से ये आपस में कट जाएंगे और कटने से कैलकुलेशन आसान हो जाएगी। ठीक है, तो इस तरीके से मैं इसको मल्टीप्लाई करूंगा। यहाँ पर मैंने क्या करा है, फिफ्टीन अपॉन में सिक्सटीन, इस टर्म को यहाँ पर शिफ्ट कर दिया, आप देख सकते हो, और थ्री अपॉन में सेवन इस टर्म को यहाँ पर शिफ्ट कर दिया। ठीक है ना, तो यहाँ पे मैंने टर्म्स को शिफ्ट करा है और एक प्रॉपर्टी का यूज़ करा है। कौन सी प्रॉपर्टी है वो, कॉम्यूटेटिव प्रॉपर्टी। ठीक है, तो यहाँ पर मैंने कॉम्यूटेटिव प्रॉपर्टी का यूज़ करा है। कॉम्यूटेटिव प्रॉपर्टी की मदद से आप टर्म्स को शिफ्ट कर सकते हो। ठीक है, अब हम इसको कट करेंगे। फोर फोर ज़ा सिक्सटीन होता है, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन होता है। ठीक है, थ्री थ्री ज़ा नाइन होता है, सेवन टू ज़ा फोर्टीन होता है। ओके, अब देखो क्या बचा, यहाँ पर बचा है माइनस वन, ठीक है ना, यहाँ पर क्या बचा है थ्री अपॉन में फोर।
यहाँ पर देखो वन बचा है, यहाँ पर क्या बचा है, माइनस टू अपॉन में थ्री, माइनस टू अपॉन में थ्री, ठीक है। अब थ्री अपॉन में फोर को माइनस वन से मल्टीप्लाई करोगे तो माइनस थ्री अपॉन में फोर आ जाएगा, ठीक है। माइनस टू अपॉन में थ्री, इसको वन से मल्टीप्लाई करोगे तो माइनस टू अपॉन में थ्री आ जाएगा, ठीक है ना। अब देखो ये भी कट जाएगा, थ्री वन ज़ा थ्री होता है, टू टू ज़ा फोर होता है, ठीक है। तो देखो क्या बचा, यहाँ पर बचा है माइनस वन अपॉन में टू, ठीक है, और यहाँ पर क्या बचा है, माइनस का वन, ठीक है ना। तो अब देखो माइनस का वन अपॉन में टू और माइनस का वन, ये जब मल्टीप्लाई होगा तो माइनस माइनस प्लस हो जाता है, ठीक है। वन अपॉन में टू की मल्टीप्लाई वन से होगी तो वन अपॉन में टू ही आ जाएगा। तो इस तरीके से आप अगर सॉल्व करोगे तो कैलकुलेशन बहुत ज़्यादा आसान हो जाएगी और आपका आंसर जल्दी निकल आएगा। लेकिन अगर आप चारों टर्म्स को एक साथ मल्टीप्लाई करोगे तो थोड़ा सा डिफिकल्ट होगा, बट आंसर तब भी आ जाएगा, ठीक है। कैलकुलेशन उसमें थोड़ी सी डिफिकल्ट हो जाएगी। तो इस तरीके से क्वेश्चन होना था। अब करते हैं अगला क्वेश्चन, एग्जाम्पल नंबर थ्री करते हैं, write the additive inverse of the following. तो यहाँ पर आपको दो Rational Numbers दे रखे हैं और इनके एडिटिव इनवर्स निकालने हैं, ठीक है। एडिटिव इनवर्स कैसे निकलेगा, देखो अगर आपको कोई रेशनल नंबर दे रखा है ए अपॉन में बी, ठीक है, ये रेशनल नंबर आपको दे रखा है, इसका आपको एडिटिव इनवर्स निकालना है। तो कैसे निकालोगे, सिंपल उसका साइन चेंज कर दोगे, ठीक है। जैसे कि ये पॉजिटिव में है तो आप इसका साइन चेंज कर दो बस, ठीक है, ये क्या हो जाएगा, एडिटिव इनवर्स, ठीक है। जैसे कि आपको कोई माइनस का रेशनल नंबर दे रखा है, माइनस का ए अपॉन में बी, ठीक है, अगर आपको इसका एडिटिव इनवर्स निकालना है तो आप क्या करोगे, इसका साइन चेंज कर दोगे, प्लस का ए अपॉन में बी, ठीक है। अगर आपको प्लस का कोई रेशनल नंबर दे रखा है तो उसका एडिटिव इनवर्स माइनस में होगा। अगर आपको कोई माइनस का रेशनल नंबर दे रखा है तो उसका एडिटिव इनवर्स प्लस में होगा, ठीक है। तो एडिटिव इनवर्स में बस हम साइन चेंज कर देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर first part minus seven upon में नाइनटीन है, इसका एडिटिव इनवर्स क्या होगा, प्लस का सेवन अपॉन में नाइनटीन, क्योंकि यहाँ पर ये माइनस में था, ठीक है। उसके बाद सेकेंड पार्ट ट्वेंटी वन अपॉन में वन हंड्रेड ट्वेल्व, इसका एडिटिव इनवर्स क्या होगा, माइनस का ट्वेंटी वन अपॉन में वन हंड्रेड ट्वेल्व, ठीक है। तो बस इतना सही था। अब करते हैं अगला क्वेश्चन।
Example number 4 करते हैं। Verify that minus minus x is the same as x for x equal to thirteen upon में सेवनटीन और x equal to minus twenty one upon में थर्टी वन। ठीक है, तो इस क्वेश्चन में आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको x की दो वैल्यूज़ दे रखी हैं, ठीक है, और आपको वेरीफाई करना है कि क्या माइनस माइनस एक्स एक्स की तरह सेम है या फिर नहीं। ठीक है, माइनस माइनस एक्स और एक्स, ठीक है, अगर माइनस माइनस एक्स एक्स के इक्वल है, ठीक है, तो इसका मतलब क्या होगा कि माइनस माइनस एक्स एक्स की तरह ही सेम है। ओके, और अगर माइनस माइनस एक्स एक्स के इक्वल नहीं है, इसका मतलब ये दोनों सेम नहीं है। ठीक है, तो हम इसी को अब चेक करेंगे कि क्या ये इक्वल है या फिर नहीं। ठीक है, अगर इक्वल आ गया तो इसका मतलब ये सेम है। तो फर्स्ट पार्ट करते हैं, x equal to thirteen upon में सेवनटीन। सबसे पहले हम क्या करेंगे, इस इक्वेशन को टू पार्ट्स में डिवाइड कर देंगे। एक पार्ट होगा ये, इस पार्ट को हम क्या बोलेंगे, लेफ्ट हैंड साइड, और एक पार्ट होगा ये, इसको क्या बोलेंगे हम, राइट हैंड साइड। ठीक है, तो सबसे पहले लेफ्ट हैंड साइड लेंगे, माइनस माइनस एक्स। ठीक है, इसके अंदर x की वैल्यू पुट करेंगे। x की वैल्यू कितनी है, थर्टीन अपॉन में सेवनटीन। ठीक है ना, माइनस माइनस क्या होता है, प्लस होता है, तो क्या आ जाएगा, थर्टीन अपॉन में सेवनटीन। ठीक है, तो लेफ्ट हैंड साइड सॉल्व करके क्या आया, थर्टीन अपॉन में सेवनटीन। अब सॉल्व करते हैं राइट हैंड साइड। ठीक है, राइट हैंड साइड में क्या है, x, x के अंदर वैल्यू पुट करेंगे जो कि है थर्टीन अपॉन में सेवनटीन। तो अब आप देख सकते हो लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड दोनों इक्वल आ रहे हैं। लेफ्ट हैंड साइड में भी थर्टीन अपॉन में सेवनटीन आ रहा है और राइट हैंड साइड में भी थर्टीन अपॉन में सेवनटीन आ रहा है। तो इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि माइनस माइनस एक्स एक्स के इक्वल है। ठीक है, इसका मतलब ये दोनों सेम है। ठीक है, अब सेकेंड पार्ट भी सॉल्व कर लेते हैं। Left hand side, left hand side क्या है, minus minus x, okay, minus, उसके बाद ये वाला माइनस। अब x की वैल्यू पुट करेंगे, x की वैल्यू है माइनस ट्वेंटी वन अपॉन में थर्टी वन, तो माइनस ट्वेंटी वन अपॉन में थर्टी वन। ठीक है, क्योंकि यहाँ पर भी माइनस आ रहा है तो एक ब्रैकेट यहाँ पर भी लगा दो। ओके, बस x की जगह आपको पुट कर देना है माइनस ट्वेंटी वन अपॉन में थर्टी वन। अब देखो ये ब्रैकेट ओपन होगा, माइनस माइनस क्या होता है, प्लस हो जाता है, तो ये हो जाएगा ट्वेंटी वन अपॉन में थर्टी वन। ठीक है, उसके बाद अब ये ब्रैकेट ओपन होगा तो ये हो जाएगा माइनस का ट्वेंटी वन अपॉन में थर्टी वन। ठीक है, ये अंदर प्लस का है, माइनस प्लस क्या होता है, माइनस होता है, तो माइनस का ट्वेंटी वन अपॉन में थर्टी वन आ जाएगा। अब राइट हैंड साइड सॉल्व करते हैं। राइट हैंड साइड क्या है, x। ठीक है, x में वैल्यू पुट करेंगे जो कि है माइनस ट्वेंटी वन अपॉन में थर्टी वन। ठीक है, तो अब आप देख सकते हो लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड दोनों इक्वल आ रहे हैं। ठीक है, इसका मतलब क्या है, इसका मतलब ये है कि माइनस माइनस एक्स एक्स के इक्वल है। ठीक है, तो हम एक्स की कोई भी वैल्यू रखें, चाहे ये रखें चाहे ये रखें, ये दोनों इक्वल आएंगे। इसका मतलब माइनस माइनस एक्स एक्स की तरह ही है, एक्स से बिल्कुल सेम है। ठीक है, अब करते हैं अगला क्वेश्चन। Example नंबर 5 करते हैं। फाइंड टू अपॉन में फाइव मल्टीप्लाई माइनस थ्री अपॉन में सेवन माइनस वन अपॉन में फोर्टीन माइनस थ्री अपॉन में सेवन मल्टीप्लाई थ्री अपॉन में फाइव। ठीक है, तो हमें इसको सॉल्व करके आंसर निकालना है। कैसे सॉल्व करोगे? सबसे पहले इसके अंदर टर्म्स को आइडेंटिफाई करोगे कि इसके अंदर टोटल कितनी टर्म्स हैं। ठीक है, जैसे कि यहाँ पर टू अपॉन में फाइव मल्टीप्लाई हो रहा है माइनस थ्री अपॉन में सेवन से, तो ये हमारी एक टर्म हो गई। जब भी दो नंबर्स आपस में मल्टीप्लाई करते हैं तो उसे हम एक टर्म कंसीडर करते हैं। ठीक है, क्योंकि मल्टीप्लाई होने के बाद तो वो एक ही नंबर बन जाएगा। अगर मैं आपको दो नंबर्स दूं जैसे कि टू और थ्री, ठीक है, इन दोनों को अगर आप मल्टीप्लाई करोगे तो आंसर सिक्स आएगा। ठीक है, तो यहाँ पर आपने दो नंबर्स को मल्टीप्लाई करा लेकिन आंसर एक ही नंबर में आया। इसी तरीके से अगर आप इन दोनों को मल्टीप्लाई करोगे तो आंसर भी एक ही नंबर में आएगा ना, इसलिए हम इसको एक टर्म मानेंगे। ओके, उसके बाद माइनस वन अपॉन में फोर्टीन, ये अकेला है इस वजह से ये एक टर्म हो गई। उसके बाद माइनस थ्री अपॉन में सेवन मल्टीप्लाई थ्री अपॉन में फाइव, ये दोनों भी मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो ये भी एक टर्म ही मानी जाएगी। ठीक है, तो इसके अंदर टोटल तीन टर्म्स हैं, फर्स्ट टर्म, सेकंड टर्म और थर्ड टर्म। ठीक है, अब हमारा अगला काम क्या होगा, इन टर्म्स को प्रॉपर ऑर्डर में अरेंज करना। ठीक है, अगर आप यहाँ पर ध्यान से देखो तो माइनस थ्री अपॉन में सेवन इस टर्म में भी आ रहा है और माइनस थ्री अपॉन में सेवन इस टर्म में भी आ रहा है, तो हम इसको कॉमन निकाल कर डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी लगाकर इसको सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, लेकिन कॉमन निकालने से पहले इन टर्म्स को प्रॉपर ऑर्डर में अरेंज करना होगा। ठीक है, तो कैसे करेंगे, देखो पहले मैं इस टर्म को लिख लेता हूँ, टू अपॉन में five multiply माइनस थ्री अपॉन में सेवन, ठीक है। उसके बाद ये वाली टर्म ना लिखकर ये वाली टर्म मैं पहले लिख लेता हूँ, माइनस थ्री अपॉन में सेवन मल्टीप्लाई थ्री अपॉन में फाइव, ठीक है। उसके बाद अब ये वाली टर्म लिख लूँगा, माइनस वन अपॉन में फोर्टीन, ठीक है। इस वाली टर्म को इधर शिफ्ट कर दिया और इस वाली टर्म को इधर शिफ्ट कर दिया, ठीक है ना। तो यहाँ पर हमने कौन सी प्रॉपर्टी यूज करी, कॉम्यूटेटिव प्रॉपर्टी, ओके। अब माइनस थ्री अपॉन में सेवन इसको कॉमन ले लेंगे, ठीक है। माइनस का थ्री अपॉन में सेवन कॉमन ले लिया, यहाँ पर क्या बचेगा, टू अपॉन में फाइव, ठीक है। इस टर्म में माइनस थ्री अपॉन में सेवन तो बाहर कॉमन ले लिया, तो क्या बचा, टू अपॉन में फाइव। इस टर्म में माइनस थ्री अपॉन में सेवन बाहर चला गया, तो क्या बचा, प्लस का थ्री अपॉन में फाइव, ठीक है। उसके बाद माइनस वन अपॉन में फोर्टीन ऐसे का ऐसे ही रहेगा, ठीक है। यहाँ पर हमने कौन सी प्रॉपर्टी यूज करी है, डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी, डिस्ट्रीब्यूटिव, ठीक है। अब देखो, अब हम पहले इस ब्रैकेट को सॉल्व कर लेंगे, माइनस थ्री अपॉन में सेवन, ठीक है, डिनोमिनेटर सेम है, फाइव, टू प्लस थ्री कितना होता है, फाइव ही होता है। उसके बाद माइनस का वन अपॉन में फोर्टीन, ठीक है। अब देखो फाइव वन ज़ा फाइव होता है, ठीक है, तो ये क्या हो गया, माइनस थ्री अपॉन में सेवन मल्टीप्लाई वन माइनस का वन अपॉन में फोर्टीन। उसके बाद अब ये वन से मल्टीप्लाई होगा तो माइनस थ्री अपॉन में सेवन ही आएगा, माइनस वन अपॉन में फोर्टीन। अब देखो इनके डिनोमिनेटर्स अलग अलग हैं, तो हमें सॉल्व करने के लिए एलसीएम लेना पड़ेगा, सेवन और फोर्टीन, ठीक है। टू से डिवाइड करेंगे, सेवन तो डिवाइड होगा नहीं, फोर्टीन डिवाइड होगा, टू सेवन ज़ा फोर्टीन होता है। उसके बाद सेवन से डिवाइड करेंगे, सेवन वन ज़ा सेवन, सेवन वन ज़ा सेवन, ठीक है। तो एलसीएम क्या आएगा, फोर्टीन।
ठीक है, 14 को 7 से डिवाइड करोगे तो 2 आएगा। ठीक है, 2 की मल्टीप्लाई 3 से करोगे तो क्या आएगा, 2 थ्री ज़ा सिक्स, और क्योंकि यहाँ पर माइनस थ्री है तो यहाँ पर आएगा माइनस का 6। उसके बाद 14 को 14 से डिवाइड करोगे तो 1 आएगा, 1 की मल्टीप्लाई 1 से करोगे तो 1 वन ज़ा वन, ठीक है, 1 ही आएगा। उसके बाद माइनस माइनस प्लस होता है तो माइनस सिक्स माइनस वन क्या हो जाएगा, माइनस सेवन, ठीक है, अपॉन में 14, सेवन वन ज़ा सेवन, सेवन टू ज़ा फोर्टीन, तो आंसर क्या आएगा, माइनस का 1 अपॉन में 2। ठीक है, तो इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको किसी भी क्वेश्चन में डाउट हो तो प्लीज़ नीचे कमेंट करना, मैं आपके कमेंट का आंसर जल्द से जल्द देने की कोशिश करूंगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, और अभी तक अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दो और साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी दबा देना ताकि आने वाली वीडियोस की अपडेट आपको मिलती रहे। So thanks for watching, keep supporting, keep loving, keep growing.